नमस्ते बच्चों, 15 मिनट में 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जीके के आपके स्क्रीन पे हैं। पहला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा, which planet is known as the red planet? इस सवाल को मैं इजी कैटेगरी में डालूंगा। इसके चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पे हैं, Earth, Mars, Jupiter and Saturn. बहुत आसान सवाल है, कोई एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं है, करेक्ट आंसर है मार्स। अगला जो सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर वो ये है, what is the largest organ in the human body? इसको मैं मीडियम में रखूंगा क्योंकि ये थोड़ा सा ट्रिकी है। इसके ऑप्शंस हैं हार्ट, लिवर, स्किन या फिर लंग्स। ध्यान रखने वाली ये बात है कि जब भी हम ऑर्गन की बात करते हैं तो हमारे दिमाग में हार्ट, किडनी, स्टमक या अंदर के इंटरनल जो ऑर्गन्स है उनका इमेज आता है, पर आपको ये जानना जरूरी है कि हमारा जो स्किन है वो भी एक ऑर्गन है। और करेक्ट आंसर क्या है इस सवाल का? Skin is the correct answer. Skin हमारे बॉडी का सबसे बड़ा ऑर्गन है। अगला जो सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा, what is the boiling point of water? इसको कैटेगरी में डाल रहा हूं मैं इजी, और इसके चार ऑप्शंस हैं, 90 डिग्री सेल्सियस, 100 डिग्री सेल्सियस, 110 डिग्री सेल्सियस या फिर 120 डिग्री सेल्सियस। कोई एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं है, करेक्ट आंसर है 100 डिग्री सेल्सियस। इसको फ़ारेनहाइट में अगर आप बदलेंगे तो इसका आंसर आएगा 212 डिग्री फ़ारेनहाइट। अगला जो सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा, who invented the light bulb? इसका भी, इसको मैं इसको मीडियम में डालूंगा मैं, हालांकि बहुत फेमस सवाल है तो आपको इसका आंसर आना चाहिए। चार ऑप्शंस हैं, Thomas Edison, Albert Einstein, Isaac Newton या फिर निकोला टेस्ला। तो इसका करेक्ट आंसर है option number A, Thomas Edison. Thomas Edison का थॉमस एडिसन का असली नाम है थॉमस अल्वा एडिसन। इसकी कहानी मैं आपको किसी और वीडियो में आराम से बता दूंगा, काफी मोटिवेटिंग स्टोरी है। अल्बर्ट आइंस्टीन को आप जानते ही हैं, थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी इन्होंने दी थी। आइजैक न्यूटन ने ग्रेविटी के बारे में बताया था और इन्होंने बताया था कि व्हाइट कलर में सेवन कलर्स होते हैं, जो आइजैक न्यूटन ने बताया था। निकोला टेस्ला जो है उन्होंने आपको एसी करंट के बारे में बताया था। एसी करंट क्या होता है उसके बारे में किसी और दिन डिस्कशन करेंगे। अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा, what is the capital of France? Easy सवाल है, इजी में डालूंगा मैं इसको, मीडियम बोल सकते हैं कई सारे टीचर्स इसको, बट मैं इजी में डालूंगा क्योंकि बहुत फेमस है ये। फ्रांस का कैपिटल पेरिस है।
एकदम कोने से नहीं लिखा है, इधर से।
Okay, Paris is the correct answer. Rome, Berlin और मैड्रिड के बारे में आप पे कभी और डिस्कशन करेंगे। आपको ऑलरेडी पता है रोम जो है वो आप लोगों का इटली का है, और इटली के बारे में मैं क्यों बोलना चाह रहा हूं क्योंकि अभी अभी रिसेंटली आपने देखा होगा कि इटली में जी सेवन का समिट हुआ था जहां पर मोदी जी भी गए थे। अगला जो सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा, what is the smallest prime number? Easy peasy सवाल, इजी पीजी सवाल है। जीरो, वन, टू या फिर थ्री। इसका करेक्ट आंसर है टू। आप मुझसे ये मत पूछिएगा कि सर जीके का सवाल कैसे हो गया, ये तो मैथ का सवाल है। याद रखिएगा जीके में कई बार हल्के फुल्के मैथ के सवाल भी डाल दिए जाते हैं क्योंकि जनरल नॉलेज है। जनरल नॉलेज मतलब आम लोगों को जो ये नॉलेज होना चाहिए वो नॉलेज। अगला जो सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा, हु रोट हैरी पॉटर? इसका इसको मैं हार्ड की कैटेगरी में रखूंगा क्योंकि बहुत सारे बच्चों को इसका आंसर नहीं पता होगा। uh, मैं ऑप्शंस बता देता हूं, J R R Tolkien, J K Rowling, George R R Martin या फिर रोनाल्ड डाल। करेक्ट आंसर है आप लोगों का जेके रॉलिंग, बहुत फेमस है ये ऑथर। इन्होंने कई बार हैरी पॉटर की बुक्स को पब्लिश करने की कोशिश की थी बट she failed, इनको किसी भी पब्लिशर ने सपोर्ट नहीं किया, लेकिन इन्होंने हार नहीं माना। फाइनली एक पब्लिशर ने इनकी बुक को हाँ बोला और बुक बहुत पॉपुलर हुई और आगे चल के इस पे ऊपर मूवीज भी बनी। अगला जो सवाल है, सवाल नंबर आठ आपकी स्क्रीन के ऊपर, जो सवाल ये कहता है what is the chemical symbol for water. ये मीडियम है, मीडियम का इसको तो इजी पीजी बोलना चाहिए, बहुत बहुत फेमस और बहुत कॉमन सवाल है। वाटर का सिंबल क्या है, वाटर का केमिकल सिंबल क्या है? ऑप्शन है W T, W two O, H O two, H two O या फिर O two H. Correct answer इसका है H two O, H two O is the correct answer. अगला जो सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा, how many continents are there on earth. Earth पे कितने टोटल महाद्वीप हैं? ऑप्शन है फाइव, सिक्स, सेवन या फिर एट। मैं आप लोगों को बता दूं कि seven is the correct answer, आप सबको पता होगा, लेकिन साथ ही साथ में यह भी याद रखना कि पांच ओशंस भी हैं हमारे पास और यहां पर जो कॉन्टिनेंट है उनका नाम है Asia, Africa, Asia, Africa, Europe, North America, South America, Australia, Australia जिसको अपन ओशेनिया भी बोलते हैं, ओशेनिया, और जो सातवां कॉन्टिनेंट है अंटार्कटिका, अंटार्कटिका, अंटार्कटिका में कोई नहीं रहता है। हाँ, कुछ साइंटिस्ट वहां पर रिसर्च कर रहे हैं, पर यहाँ पर कोई भी वेजिटेशन या लाइफ पॉसिबल नहीं है। और इसके साथ साथ आपको एक ये भी याद रखना है कि पांच जो आपके ओशंस हैं उनके नाम कैसे हैं, आपको याद रखने का ट्रिक बता देता हूं मैं, पैसा, P A I S A, पैसा। पी से आपका हो जाएगा Pacific Ocean, Pacific Ocean, A से हो जाएगा अटलांटिक ओशन, अटलांटिक ओशन, और आई से हो जाएगा इंडियन ओशन, हमारा प्यारा भारतीय महासम, महासमुद्र इंडिया, इंडियन ओशन। अगला है सदर्न ओशन, सदर्न ओशन। अगला है Arctic Ocean, Arctic Ocean. Indian Ocean को हिंदी में हम कहते हैं हिंद महासागर, ठीक है। अगला जो सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा, which gas is most abundant in the earth atmosphere. अच्छा, इससे पहले वाले सवाल को मैंने इजी पीजी नहीं दिया था, इसका कैटेगरी जो है वो इजी में आएगा। टेंथ सवाल का जो क्वेश्चन का कैटेगरी है वो आएगा आप लोगों का मीडियम में। आपको बताना है इसमें से कौन सा एबंडेंट है अर्थ में, एटमॉस्फेयर पे कौन सा gas, oxygen, hydrogen, carbon dioxide या फिर नाइट्रोजन। कोई एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं है, करेक्ट आंसर है nitrogen. Nitrogen is the correct answer. 78% अर्थ के एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन है। और इसमें अगर आप देखिएगा तो ऑक्सीजन का अमाउंट है 21%, कार्बन डाइऑक्साइड का है 0.035%। तो कार्बन डाइऑक्साइड काफी कम है हमारे अर्थ पे, लेकिन इतना ही सफिशिएंट है ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ाने के लिए।
ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ाने के लिए। प्लस याद रखिएगा क्योंकि हमारा बॉडी यूज टू है 21% ऑक्सीजन से, अगर आप बहुत हाई कंटेंट का ऑक्सीजन लेते हैं, मान लीजिए आप एक ऐसा एयर ले रहे हैं जिसमें 50% ऑक्सीजन है, तो इससे भी आपका बॉडी डैमेज होगा, आपकी एज घटेगी, ठीक है। एक लिमिट है 50 से 21 के बीच का, जिसमें अगर आप बढ़ाते हैं अपना ऑक्सीजन तो आप हेल्दी होते हैं, लेकिन 50% क्रॉस करने के बाद ऑक्सीजन का अमाउंट, आपका जो एज है वो घटता जाता है, आपकी बीमारी बढ़ती जाती है। Moving on to the next सवाल 11, who is known as the father of computers? Tricky सवाल है, इसलिए इसको मैं हार्ड में डालूंगा। चार ऑप्शंस हैं, Charles Babbage, Alan Turing, Bill Gates या फिर स्टीव जॉब्स। इसका करेक्ट आंसर है चार्ल्स बेबेज। अभी आप में से किसी को ऐसा हो सकता है डाउट कि सर अलान ट्यूरिंग भी तो, उसको भी तो फादर ऑफ कंप्यूटर बोलते हैं। नहीं, अलान ट्यूरिंग को हम बोलते हैं फादर ऑफ मॉडर्न कंप्यूटर, ठीक है, modern computer, father of modern computer, computer. बाकी आप बिल गेट्स के बारे में जानते ही हैं, he is the founder of Microsoft and Steve Jobs is the founder of Apple company. Steve Jobs की डेथ हो चुकी है, ये दोनों बहुत पुराने लोग हैं तो ये भी मर चुके हैं, सिर्फ बिल गेट्स अभी जिंदा है इन चारों ऑप्शंस में से। आ, साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि जो कंप्यूटर्स की बात कर रहे हैं, जहां पर हम कह रहे हैं Charles Babbage is known as father of the computer, actually Charles Babbage ने कैलकुलेटर बनाया था, मशीन यूज करके कैलकुलेटर बनाया था, उस कैलकुलेटर से ही हमने कंप्यूटर बनाया है। इसलिए कंप्यूटर में देखिए एक शब्द आता है कंप्यूट, कंप्यूट का मतलब कैलकुलेट करना, तो कैलकुलेटर ही बनाया था उन्होंने, और फिर उसी को एडवांस करते करते मॉडर्न कंप्यूटर में किसने कन्वर्ट किया, एलान ट्यूरिंग ने किया। Moving on to the next सवाल twelfth, what is the hardest natural substance on earth? Easy सवाल है, चार ऑप्शन है, गोल्ड, आयरन, डायमंड या फिर प्लेटिनम। कोई एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं है, करेक्ट आंसर आप लोगों का डायमंड है। सबसे हार्डेस्ट इन चारों ऑप्शन में से कौन सा है? Diamond is the correct answer. Moving on to the third thirteen question, which is the longest river in the world? ध्यान रखना लॉन्गेस्ट लिखा है, इसके हिसाब से आंसर देना। चार ऑप्शन है, अमेज़न, नाइल, यांगजी या फिर मिसिसिपी। करेक्ट आंसर इसका है Nile is the correct answer. Explanation दे देता हूं, कई लोगों को लग रहा होगा कि अमेज़न करेक्ट होना चाहिए, अमेज़न करेक्ट नहीं है क्योंकि अमेज़न जो है उसे हम लार्जेस्ट रिवर कहते हैं। लार्जेस्ट रिवर क्योंकि इसमें पानी का अमाउंट बहुत ज्यादा है, बहुत हाई है। नाइल रिवर से ज्यादा पानी किसमें है? अमेज़न में है। लेकिन लंबाई में जब देखेंगे तो नाइल रिवर है जो कि अफ्रीका में बहती है, अफ्रीका में बहती है। इसे कई जगह पर लाइफलाइन ऑफ इजिप्ट भी कहते हैं क्योंकि इजिप्ट का जो पूरा का पूरा सिविलाइजेशन डेवलप्ड हुआ है वो नाइल रिवर के अराउंड ही हुआ है। तो अफ्रीका का बहुत इंपॉर्टेंट नदी है। यांगजी के बारे में आप जानते ही होंगे, एशिया का सबसे बड़ा नदी है यांगजी, एशिया का सबसे बड़ा है और चाइना का भी सबसे बड़ा है, चाइना में बहता है ये नदी। और मिसिसिपी के बारे में आपको पता है कि ये यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में है। Moving on to the next सवाल। अच्छा, इस सवाल को मैं कैटेगरी नहीं देना भूल गया, इसकी कैटेगरी मैं मीडियम में डालूंगा क्योंकि कंफ्यूजन हो सकता था अमेज़न और नाइल के बीच में। अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर, question number 14, what is the main component of the sun? चार ऑप्शन है, ऑक्सीजन, हीलियम, हाइड्रोजन या फिर नाइट्रोजन।
देखिए इसका सवाल का जवाब बहुत आसान है, इसलिए मैं इसको इजी में देना चाहता हूं, लेकिन क्योंकि ये एस्ट्रोलॉजी सॉरी एस्ट्रोनॉमी का पार्ट है इसलिए इसको मीडियम में दे सकते हैं, क्योंकि बच्चों को सिलेबस में इतना ज्यादा नहीं पढ़ाया जाता है। ऑक्सीजन, हीलियम, हाइड्रोजन या फिर नाइट्रोजन। करेक्ट आंसर है आप लोगों का हाइड्रोजन। हाइड्रोजन को हम लोग H2 symbol से भी रिप्रेजेंट करते हैं, जैसे कि एक सवाल हमने किया था पानी को किससे रिप्रेजेंट करते हैं, H2O से, H2O से, ठीक है, H2 is the correct answer. Moving on to the next सवाल। अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर ये है, which planet has the most moons? सबसे ज्यादा मून कौन से प्लेनेट के पास है? इसको मैं मीडियम कैटेगरी का दूंगा आंसर, अर्थ, मार्स, जुपिटर या फिर सैटर्न। कंफ्यूज नहीं होना है इसमें, कई बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। इसका करेक्ट आंसर है सैटर्न। कई लोगों को जुपिटर लगता है, मैं फिर से आपको क्लैरिफाई कर दूं, आपको कहीं का भी डेटा मिल जाए जुपिटर कहीं पर से भी अगर ये कहा जाता है कि जुपिटर आंसर है तो गलत है। नासा के ऑफिशियल वेबसाइट में आप अगर चेक करिएगा तो वहां पर लिखा गया है कि सैटर्न के पास सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा मून्स है। मुझे याद नहीं आ रहा, आई थिंक 126 या फिर 146 मून्स है, इसमें मुझे डाउट है। और जुपिटर के पास लेस देन 100 मून्स है, तो 100 से कम मून्स है जुपिटर के पास। तो करेक्ट आंसर क्या है? Saturn. Moving on to the next सवाल, सवाल number 16, what is the freezing point of water? आसान सवाल है, इसको इजी कैटेगरी में डालेंगे, ध्यान से इसका आंसर देना है, थोड़ा सा ऑप्शन ऐसा दिया है कि कंफ्यूजन आ जाए। 100 degree Celsius, 32 degree Celsius, 0 degree Fahrenheit या फिर 32 डिग्री फ़ारेनहाइट। फ्रीजिंग पॉइंट बोला है, बॉइलिंग नहीं बोला है, तो ये गलत हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर आप लोगों का क्या हो जाएगा? 32 degree Fahrenheit, which is 0 degree Celsius is the freezing point of water. Water का सिंबल H2O। अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा, हु डिस्कवर्ड पेनिसिलिन? पेनिसिलिन किसने डिस्कवर किया था? चार ऑप्शन है, Marie Curie, Albert Einstein, Alexander Fleming या फिर आइजैक न्यूटन। इसको मैं कैटेगरी में डालूंगा हार्ड के, हार्ड कैटेगरी इसलिए क्योंकि ये थोड़ा मेमोराइज करना थोड़ा मुश्किल होता है। करेक्ट आंसर है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। जो भी डॉक्टर या मेडिकल वाले आपके अगर भैया दीदी होंगे तो उनसे पूछेगा तो भी सबसे पहले इसका आंसर दे देंगे, क्योंकि बहुत फेमस सवाल है ये। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग करेक्ट आंसर है। मैरी क्यूरी वो महिला है जिनको दो नोबेल प्राइज मिला था, एक फिजिक्स में नोबेल प्राइज मिला था, नोबेल प्राइज एक फिजिक्स में और एक केमिस्ट्री में, तो दो नोबेल प्राइज मिला था। पहली महिला है जिनको नोबेल प्राइज मिला है आज तक। और अल्बर्ट आइंस्टीन के बारे में आप जानते ही हैं, one of the biggest scientist of our all time. Isaac Newton यही भाई साहब है जिन्होंने ग्रेविटी के बारे में बताया था, जिन्होंने कैलकुलस इन्वेंट किया और बहुत सारा ग्रेट काम किया था साइंस के टर्म्स में। Moving on to the next सवाल, what is the largest mammal? ध्यान से इसका आंसर देना, इजी, इसको मैं इजी कैटेगरी में डाल रहा हूं क्योंकि बच्चे इसका आंसर बहुत इजीली दे सकते हैं। एलिफेंट, ब्लू व्हेल, जिराफ या फिर हिप्पोपोटामस। तो करेक्ट आंसर है व्हेल, यानी कि blue whale is the correct answer. सबसे बड़ा होता है, लार्जेस्ट है साइज में। मैमल का मतलब वो होता है, वो ऐसे क्रिएचर्स जो अपने बच्चे को डायरेक्टली पैदा करते हैं, अंडे में पैदा नहीं करते हैं। जो अंडे में पैदा करते हैं उनको मैमल्स नहीं बोलते हैं। तो जो डायरेक्टली पैदा करते हैं अपने बच्चों को मैमल कहलाते हैं, प्लस जो अपने बच्चों को मिल्क पिलाते हैं उसको भी अपन क्या बोलते हैं, मैमल बोलते हैं। Moving on to the next सवाल जो कि है question number 19, among the following gases which is the least abundant earth in earth atmosphere. सबसे कम कौन सा है? ज्यादा वाला तो हमने सवाल कर लिया था, ज्यादा वाले का आंसर क्या था? नाइट्रोजन गैस, N2 gas. लेकिन सबसे कम कौन सा है? ऑप्शन देखो, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड या फिर नाइट्रोजन। नाइट्रोजन तो हो नहीं सकता, ये तो सबसे ज्यादा है। सेकंड सबसे ज्यादा ऑक्सीजन था तो ऑक्सीजन भी गलत है। कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन में आपको डाउट हो सकता है क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड बहुत कम है, 0.035% ही है। लेकिन इससे भी कम कौन सा है? हाइड्रोजन सबसे कम है, H2 gas. तो करेक्ट आंसर क्या है? हाइड्रोजन अर्थ के एटमॉस्फेयर में सबसे कम है। थोड़ा बहुत भी इसका अमाउंट अगर बढ़ता है तो वो क्या होता है, ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके पानी बना लेता है या फिर अपर एटमॉस्फेयर में जाके एस्केप कर जाता है अर्थ को, स्पेस में चला जाता है। Moving on to the next सवाल, बीसवां सवाल नंबर 20। अपने पास 6 सवाल और बचे हुए हैं, जल्दी जल्दी से कंप्लीट करते हैं। Which is the largest desert in the world? ध्यान देना कि लार्जेस्ट डेजर्ट बोला है, कोल्ड डेजर्ट या हॉट डेजर्ट नहीं बोला है। तो आपको यह बताना है कि लार्जेस्ट डेजर्ट कौन सा है, सहारा, गोबी, आर्कटिक या Antarctic. Correct answer Antarctica, Antarctica is the correct answer. ये कोल्ड डेजर्ट है। अगर बोलता है कि what is the biggest largest hot desert, तो करेक्ट आंसर क्या होता? सहारा होता। लेकिन इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? अंटार्कटिका, क्योंकि इसमें सिर्फ डेजर्ट वर्ड बोला है। तो कोल्ड और हॉट दोनों में सबसे बड़ा कौन है? Antarctica. Moving on to the 21 question, what is the chemical formula for table salt? Table salt, इससे पहले वाले सवाल को मैंने लगता है इन सवालों पे मैंने कैटेगरी नहीं दिया था, इस सवाल को कैटेगरी में देता हूं, इसको हार्ड में देंगे। अगला जो है डेजर्ट वाला, इसको भी अपन मीडियम, इसको मीडियम कैटेगरी डालेंगे। 21 क्वेश्चन टेबल सॉल्ट वाला इजी कैटेगरी है, इजी कैटेगरी है। इसका करेक्ट आंसर है NaCl। NaCl जो है टेबल सॉल्ट का फॉर्मूला है, जिसे अपन आ, अंग्रेजी में कहें तो sodium chloride is the correct answer. Sodium chloride नाम है इस फॉर्मूले का, सोडियम क्लोराइड। इजी सवाल था ये। KCl, NaHCO3 और CaCO3 देख के डरना नहीं है, आपको बस ये आंसर पता होना चाहिए था। Moving on to the next सवाल, सवाल number 22, what is the process of converting water vapour into liquid is called? ये आ, काफी फेमस सवाल है क्लास नाइन्थ के बच्चों के लिए, लेकिन आपको भी इसका आंसर आना चाहिए। इसको मैं मीडियम से हार्ड की कैटेगरी में रखूंगा, इन दोनों में से दोनों कैटेगरी में डाल सकते हैं इसको। ऑप्शन है एवोपोरेशन, कंडेंसेशन, सब्लिमेशन या फिर प्रेसिपिटेशन। करेक्ट आंसर आप लोगों का है कंडेंसेशन। कंडेंसेशन का मतलब जो वाटर वेपर गैस के फॉर्म में कन्वर्ट होकर लिक्विड में आता है उसे हम कंडेंसेशन बोलते हैं। और एवोपोरेशन का मतलब जब कोई लिक्विड जो है वो गैस में कन्वर्ट होता है अपने बॉइलिंग पॉइंट से कम टेम्परेचर में, उसे एवोपोरेशन कहते हैं। सब्लिमेशन में क्या होता है, जब सॉलिड से डायरेक्टली गैस में कन्वर्जन होता है या फिर गैस से डायरेक्टली सॉलिड में कन्वर्जन होता है, दोनों को सब्लिमेशन बोलते हैं। प्रेसिपिटेशन का मतलब होता है ऐसा प्रोसेस जिसमें प्रेसिपिटेट, जिसे शॉर्ट में अपन पीपीटी लिखते हैं, प्रेसिपिटेट जहां पर फॉर्म होता है, प्रेसिपिटेट क्या होता है वो कभी और किसी क्लास में मैं आपको समझा दूंगा। Moving on to the next सवाल जो कि आपके स्क्रीन के ऊपर है, which organ is responsible for pumping blood throughout the body.
इजी सवाल है, इसको इजी की कैटेगरी में डालेंगे। ब्रेन, लंग्स, हार्ट या फिर liver. Heart is the correct answer. दिल का जो काम होता है वो यही काम होता है कि पूरे बॉडी में ब्लड को भेजना है, क्योंकि ब्लड जो होता है वो कैरियर होता है फूड का, ऑक्सीजन का। तो जो भी सप्लाई हम इनटेक कर रहे हैं उस सप्लाई को ब्लड लेके जाता है पूरे बॉडी में, लेकिन ब्लड को वहां तक पहुंचाने के लिए एनर्जी कौन देता है, कौन पंप करता है? हार्ट करता है पंप। इसीलिए अगर किसी का हार्ट पंप होना बंद हो जाए तो पूरा का पूरा ब्लड का फ्लो रुक जाएगा, तो पूरे जो बॉडी के सेल्स हैं उसमें ना फूड जाएगा ना ऑक्सीजन जाएगा और एनर्जी खत्म, आदमी मर जाएगा। इसको बोलते हैं अपन heart attack. Moving on to the next सवाल, question 24, what is the speed of light? इसको मैं हार्ड में दूंगा, क्यों? क्योंकि इसमें कई बच्चे कंफ्यूज होके आंसर गलत दे सकते हैं, कई बच्चे आंसर इसको डाल देंगे जल्दी जल्दी हड़बड़ी में, लेकिन इसका करेक्ट आंसर है two lakh ninety nine thousand seven hundred ninety two kilometre per second. ये एग्जैक्ट स्पीड है स्पीड ऑफ लाइट का, जो कि हमारे इंडियन साइंटिस्ट ने हजारों साल पहले ये कैलकुलेट कर लिया था, बस दो परसेंट का डिफरेंस था इससे। और ये जो स्पीड ऑफ लाइट है ये अभी मॉडर्न साइंस के कैलकुलेशन के अकॉर्डिंग है, तो इसे मेमोराइज कर लीजिएगा कि स्पीड ऑफ लाइट कितनी होती है। Moving on to the last सवाल आज का, सवाल number 25, who is known as father of electricity? इसको भी मैं हार्ड की कैटेगरी में, हार्ड या मीडियम की कैटेगरी में डालूंगा। इसका आंसर भी कई बच्चों को शायद ना पता हो, डरने की बात नहीं है, इसका आंसर मैं आप लोगों को बता देता हूं। चार ऑप्शन है, Nikola Tesla, Michael Faraday, Benjamin Franklin या फिर थॉमस एडिसन। इसके बारे में आप जानते ही हो, इसने बल्ब इन्वेंट किया था, आपको निकोला टेस्ला के बारे में बता चुका हूं। एसी करंट के का इन्वेंशन इन्होंने किया था। बेंजामिन फ्रैंकलिन के बारे में बता देता हूं, इन्होंने चार्ज, जो पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज होते हैं, इनको डिफाइन किया था। पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज को डिफाइन किया था, ठीक है। और करेक्ट आंसर है माइकल फैराडे। माइकल फैराडे जो है इन्हें हम कहते हैं father of electricity. He was a very great scientist. इन्होंने सेल्फ स्टडी किया था, इन्होंने कभी भी स्कूलिंग या कुछ नहीं किया था। ये बुक बाइंडिंग शॉप में बुक बाइंडिंग करते थे और उस बुक को पढ़ पढ़ के होशियार होते होते साइंटिस्ट बन गए। तो Michael Faraday is the correct answer. I hope आप लोगों को काफी अच्छा खासा नॉलेज मिल गया होगा इस वीडियो से। ऐसे ही और वीडियोस आपको इस चैनल के अंदर मिलते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर Sainik School में आपको एडमिशन चाहिए तो उसके लिए हमारा ऐप जो है वो लॉन्च हो चुका है, उसे डाउनलोड करिए। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। और अगर आपको लिंक के थ्रू नहीं जाना है तो आप प्ले स्टोर में जाइए और वहां पर सर्च करिए Sainik school notes and classes, ताकि आपको फ्री के बहुत सारे वीडियोस और फ्री के बहुत सारे नोट्स, सैंपल पेपर्स आपको ऐप के अंदर में मिल जाएंगे। हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मिल, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए Edu Mansion Sainik and Navodaya. Tata, bye bye, जय हिंद।